जय हिंद जय भारत दोस्तों, मेरे काफ़ी साथियों का कहना यही है कि भाई साहब हमें किरण समझा दो। तो आइए दोस्तों बहुत ही गहराई से समझते हैं किरण। गाइज यहाँ पर आप देख पा रहे हैं किरण, और इसे इंग्लिश में कहते हैं रे। यहाँ पर आप समझ गए होंगे आसानी से, यहाँ पर आप समझिए आपको क्लियरली आ जाएगा। गाइज यहाँ पर आप सबको बहुत ही आसानी से दिख रहा होगा कि किसी एक बिंदु से प्रारंभ होकर बहुत दूर तक जाने वाली रेखा को किरण कहते हैं। गाइज यहाँ पर आप समझिए, यहाँ पर आप गौर कीजिए, आपको क्लियरली आ ही जाएगा। गाइज ये एक बिंदु है, ओके, और इस बिंदु से, ये बिंदु से शुरू होकर प्रारंभ यानी भाई साहब शुरू होकर बहुत दूर तक, गाइज आप कहीं भी ले जा सकते हैं, इसको बहुत दूर तक ले जा सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पर बता रखा है परिभाषा में। तो भाई साहब हम किरण किसको कहेंगे, तो आसानी से आपको याद रखना है कि किसी एक बिंदु से शुरू होगा और वो बहुत दूर तक जाएगा। तो ऐसे में ये जो रेखा है ना, यही रेखा हमारा क्या कहलाएगा, किरण कहलाएगा। तो किरण के बारे में कुछ जानकारी आपको प्राप्त हुआ कि नहीं हुआ? गाइज मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल में क्या लिख रखा है कि टॉर्च की रोशनी भी तो क्या किरण ही तो है। जी हाँ साथियों, आपके सामने टॉर्च है ना, टॉर्च हमारा ये जो किरण होता है वो टॉर्च का जो रोशनी होता है वो हमारा किरण का ही काम करता है। तो परिभाषा में आपको आसानी से दिख रहा होगा और आप इसे समझ सकते हैं। तो गाइज किरण के बारे में अगर आपको कुछ भी जानकारी अच्छा लगा हो तो यार लाइक कर देना, और नहीं तो डिसलाइक करना और यहाँ से निकल जाना। Bye bye, take care, best of luck.